नमस्कार। वो मोनपा की कश्ती, वो बारिश का पानी। जी हाँ, मैं भी कागज की कश्ती की ही बात कर रही हूँ, बस ये कागज हाथों से बना है। मेरे ज्यादा कुछ कहने से पहले देखिए ये वीडियो।
अरुणाचल प्रदेश के इस पहाड़ी इलाके में सदियों से मोन शुगु नाम का एक पेपर बनाया जाता है। ये कागज यहाँ के स्थानीय शुगुशेंग नाम के एक पौधे की छाल से बनाते हैं। इसलिए इस कागज को बनाने के लिए पेड़ों को नहीं काटना पड़ता है। इसके अलावा इसे बनाने में किसी केमिकल का इस्तेमाल भी नहीं होता है। यानी ये कागज पर्यावरण के लिए भी सुरक्षित है और स्वास्थ्य के लिए भी।
तो सुना आपने, हाथों से बने कागज का वो गुजरा जमाना लौट रहा है। पीएम के मन की बात में मोनपा के जिक्र भर से इस कागज की मांग अचानक बढ़ गई है और उन कारीगरों की आंखों में आशा की एक नई किरण देखने को मिल रही है जो इस उद्योग से जुड़े हुए हैं। हो सकता है कि आपको लगे कि ये हाथ से बना कागज तो सिर्फ ड्राइंग या पेंटिंग के ही काम आता होगा, लेकिन ये अन्य कामों के लिए भी उपयोग में लाया जाता है। इसकी लंबाई 24 इंच और चौड़ाई 16 इंच है। मोनपा को मोनशगु भी कहते हैं। खादी और ग्राम उद्योग आयोग यानी केवीआईसी ने मोनपा को ऑनलाइन बिक्री के लिए ई पोर्टल www.kviconline.gov.in पर लाया था, जहां से महाराष्ट्र और यूपी जैसे कई राज्यों के लोगों की तरफ से इस पेपर के ऑर्डर भी आने लगे हैं। मोनपा सिर्फ आपके बच्चों, स्कूलों या अन्य पठन पाठन की जरूरतों को ही नहीं पूरा करता, बल्कि ये इको फ्रेंडली भी है। मतलब इससे धरती आकाश को कोई नुकसान नहीं पहुंचता। अब समझते हैं कि ये मोनपा का कागज बनता कैसे है। मोनपा शुगुशेंग नाम के पेड़ की छाल से बनाया जाता है। अपनी रेशेदार बनावट की वजह से ये बाकी कागजों से काफी अलग दिखता है। सबसे खास बात यह है कि ये हमारे धार्मिक ग्रंथों, पांडुलिपियों को लिखने और प्रार्थना ध्वजों को बनाने में मोनपा जैसे हाथों से बने कागज का ही प्रयोग किया जाता था। एक और खास बात यह कि ये कागज जल्द खराब नहीं होता। मोनपा की शुरुआत की कहानी भी कम इंटरेस्टिंग नहीं है। शुरू में इस पेपर यूनिट में मात्र 9 कारीगर लगे थे जो एक दिन में सैकड़ों शीट का उत्पादन कर सकते थे। इस उद्योग से एक कारीगर को प्रतिदिन 400 रुपये की आमदनी होती है। इसे शुरू करने के लिए स्थानीय गांव से 12 महिलाओं और 2 पुरुषों को प्रशिक्षित किया गया था। आमदनी बढ़ने और कम लागत के कारण इस उद्योग की तरफ तेजी से लोग आकर्षित हो रहे हैं। केवीआईसी के चेयरमैन विनय कुमार सक्सेना कहते हैं कि अपनी धार्मिक और सांस्कृतिक महत्ता के कारण इन हाथों से बने कागज मोनपा के लिए भारत और विदेशों के बाजार में काफी संभावनाएं हैं। ऐसा नहीं कि इस कागज का प्रयोग अब शुरू हुआ है, बल्कि तवांग के घरों में इसे काफी साल पहले से बनाया जाता था। तवांग अरुणाचल प्रदेश में है। भारत के सीमावर्ती देश जैसे तिब्बत, भूटान, म्यांमार और जापान सहित कई अन्य देश भारत में निर्मित इस कागज का आयात भी करते थे।
मन की बात के माध्यम से लोगों को फिर से मोनपा को जानने का मौका मिला है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आने वाले समय में इस कोरे कागज की मांग दूर दराज के देश तक उठेगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।